दोस्तों नमस्कार, iTi_Technical_Course YouTube channel पे स्वागत है। दोस्तों अभी प्लम्बर की पेपर की प्रीवियस ईयर जो चल रहे हैं, यानी सीरीज चल रही है पेपर की, अभी तक 118 क्वेश्चन अपलोड कर दिए गए हैं वीडियो बनाकर। हमारे प्लेलिस्ट पर चले जाना या इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन पे भी लिंक दी गई है पुराने वीडियो के। अभी जो नवोदय विद्यालय में एग्जाम होने वाला है उसमें से प्लम्बर के क्वेश्चन पूछे जाएंगे। यदि आप लोग चैनल पे नए हो, चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लेना और लोगों तक यानी दोस्तों तक शेयर जरूर करना। आज का क्वेश्चन है 119 नंबर से 140 नंबर तक बताया जाएगा या 150 नंबर तक। आपको एक वीडियो में 30 से 35 क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। वीडियो पसंद आए लास्ट तक जरूर देखना। वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट में ज़रूर करना। चलिए आते हैं आज के क्वेश्चन नंबर 119 में। क्वेश्चन 119 का ये बोल रहा है, बास बेसिन में, बास बेसिन में अवशिष्ट पाइप का व्यास कितना होता है। दोस्तों जो बास बेसिन यूज करते हैं उसमें जो अवशिष्ट पाइप होती है उसके लिए 32 एम एम मोटाई के लिए हम लोग पाइप का यूज करते हैं। अगला क्वेश्चन है, यक्स के रूप में चिन्हित भाग का नाम क्या है। यहाँ पे आपको एक नल टाइप का दिख रहा होगा, इसको हम दर्शाया गया है और पूछ रहा है कि इसका नाम क्या है। दोस्तों इसका जो राइट आंसर वो ए नंबर होगा, मिक्सर टैप। इसको बोलते हैं mixer tap. Question number 121 number है, यक्स के रूप में चिन्हित भाग का नाम। अब आपको यक्स के रूप में जो चिन्हित भाग है ये, ये यहाँ दिखाया गया है, ये देखिए यहाँ पे आपको कुछ दिख रहा होगा। इसका जो राइट आंसर होगा 121 नंबर का वो होगा बी नंबर, बोल्ट टैप है। इसका राइट आंसर नंबर बी होगा, बोल्ट टैप इसको बोलेंगे। अगला क्वेश्चन है, पानी की कोष्ठ क्लोसेट में पानी की सील की न्यूनतम गहराई क्या है। 122 नंबर क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा डी नंबर होगा, 50 एम एम। अगला क्वेश्चन है, किस प्रकार की सैनिटरी फिटिंग एक बीडेंट है। बीडेंट, इसका राइट आंसर होगा डी यानी सोल्ड यानी मिट्टी। अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन ये पूछ रहे हैं, जल निकासी की पाइपलाइन में पाइपिंग प्रणाली को क्या कहा जाता है। इसका जो राइट आंसर होगा सी नंबर होगा, एकल स्टैक सिस्टम। ये जो पाइप के पानी की निकाली सिस्टम दिख रहा है ये है एकल स्टैक सिस्टम। अगला क्वेश्चन, यहाँ पे एक्स के रूप में चिन्हित भाग का नाम दिख रहा है, आपको इसका नाम बताना है। इसका जो राइट आंसर होगा 125 के बी नंबर होगा, ओवरफ्लो। अगला क्वेश्चन है, पानी की टंकी किस प्रकार की है? यहाँ पे पानी की टंकी दिखा रहा है, पानी की टंकी का टाइप्स पूछ रहा है, कौन सी टाइप की पानी की टंकी है। ये होगा, इसका जो राइट आंसर होगा डी नंबर। डी नंबर यानी rotation moulded polyethylene storage tank है। <clears throat> अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन ये है, यक्स के रूप में चिन्हित भाग का नाम क्या है? यहाँ पर यक्स के रूप में चिन्हित भाग है उसका नाम बताना है। इसका जो राइट आंसर होगा वो हो सी नंबर यानी लाइटेनिंग अरेस्टर या लाइटिंग अरेस्टर भी इसको बोल सकते हैं। अगला क्वेश्चन है, सर्विस कनेक्शन के लिए पाइप बिछाने के दौरान किस प्रकार की फिटिंग का उपयोग किया जाता है? इसका जो राइट आंसर होगा 128 के बी नंबर होगा, पीवीसी कठी, या इसका राइट आंसर बी ही होगा। अगला क्वेश्चन ये है, पीवीसी पाइप बिछाने के लिए खाई की न्यूनतम गहराई। पीवीसी पॉलीविनाइल जो क्लोराइड होती है कि जो पाइपें बनाई जाती है, जो दीवार में लगाई जाती है, वो उसकी जो गहराई पूछ रहा है, उसकी जो गहराई होती है 90 सेंटीमीटर गहराई पर वो पाइप डाली जाती है। अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन ये है, एक्स के रूप में चिन्हित भाग का नाम क्या है? यहाँ पे एक्स के रूप में चिन्हित भाग है उसका नाम पूछ रहा है। इसका जो राइट आंसर होगा ए नंबर होगा, कॉलर। इसको कॉलर बोलते हैं, कॉलर। अगला क्वेश्चन है, पाइप फिटिंग का नाम। इस वाले पाइप फिटिंग का नाम बताना है कि पाइप फिटिंग का नाम क्या है, इस कौन सी टाइप की पाइप फिटिंग है। इसका जो राइट आंसर होगा ए नंबर होगा, कपलिंग। इसको कपलिंग बोलते हैं, कपलिंग को लगाकर पाइप को फिट करते हैं। अगला क्वेश्चन है, यहाँ पे आपको यक्स के रूप में चिन्हित भाग है इसको बताना है। दोस्तों ये जो लगा हुआ है ये है एक्सटेंशन निप्पल, इसको बोलेंगे एक्सटेंशन निप्पल। अगला क्वेश्चन है 133, सर्विस पाइप और पानी के मुख्य भागों को जोड़ने के लिए किस प्रकार की पाइप फिटिंग का उपयोग किया जाता है? सर्विस पाइप पानी की जो फिटिंग होती है उसको जो यूज करते हैं, तो इसका जो राइट आंसर होगा सी नंबर होगा, फेरुल। फेरुल का यूज करके सर्विस पाइप पानी की मुख्य भाग को जोड़कर हम लोग यूज कर लेते हैं। अगला क्वेश्चन है, किस उपकरण का उपयोग पाइप के आंतरिक थ्रेड को गेज के लिए किया जाता है? ऐसा कौन सा उपकरण है जो पाइप के आंतरिक थ्रेड को गेज करने के लिए किया जाता है? इसका जो राइट आंसर होगा ए नंबर होगा pipe plug thread gauge, pipe plug thread gauge. अगला क्वेश्चन है, छेद में सही ढंग से हाथ के नल को संरेखित करने और चलाने के लिए किस उपकरण का उपयोग किया जाता है? इसका दोस्तों जो राइट आंसर होगा बी नंबर होगा, सॉरी सी नंबर होगा, टैप रिंच। अगला क्वेश्चन है, कौन सा नल रिंच नल के बड़े व्यास के लिए उपयुक्त है? इसका राइट आंसर होगा A number, double ended adjustable tap wrench. अगला क्वेश्चन, टैप सैंक का आकार क्या है? जो टैप सैंक होती है, टैप सैंक का आकार, उसका जो राइट आंसर होगा सी नंबर होगा, वर्गाकार। टैप सैंक का आकार वर्गाकार होगा। अगला क्वेश्चन है, पाइप डाई सेट का उपयोग क्या है? जो पाइप डाई सेट होती है उसका यूज, इसका जो राइट आंसर होगा बी नंबर होगा, पाइपों पर बाहरी थ्रेड बनाना। अगला क्वेश्चन है, ऑटोमेटिक फ्लशिंग सिस्टम की न्यूनतम क्षमता क्या होती है? इसका राइट आंसर होगा सी नंबर, पाँच लीटर। अगला क्वेश्चन है, हाथ और चेहरे को धोने के लिए किस फिक्सर का उपयोग किया जाता है? हाथ और चेहरे धोने के लिए जो फिक्सर होती है वो होती है बास बेसिन। दोस्तों बास बेसिन हाथ धोने, चेहरे धोने के लिए हम लोग यूज करते हैं नॉर्मली। अगला क्वेश्चन है, एक टुकड़े में किस प्रकार की क्लोसेट पेन और ट्रैप का निर्माण किया जाता है? इसका जो राइट आंसर होगा डी नंबर, इंटीग्रेटेड टाइप का। अगला क्वेश्चन है, उपयोग के बाद शरीर को धोने के लिए यूरोपीय क्लोसेट के साथ क्या फिक्स किया गया है? इसका जो राइट आंसर होगा डी नंबर होगा, हेल्थ फासेट। अगला क्वेश्चन है, यूरिनल, यूरिनल उद्देश्य के लिए किस फिक्सर का उपयोग किया जाता है? इसका जो राइट आंसर होगा सी नंबर होगा, स्क्वेंटिंग प्लेट। अगला क्वेश्चन है, कौन सा ट्रैम्प नगर निगम के सीवर से घर के ड्रेनेज सिस्टम में गंदी गैसों के प्रवेश को रोकता है? इसका राइट आंसर होगा D number, intercepting trap, intercepting trap. अगला क्वेश्चन है, जल भंडारण संप में यक्स के रूप में चिन्हित जमीनी स्तर से ऊंचाई कितनी होनी चाहिए? इसका राइट आंसर होगा बी नंबर 15 सेंटीमीटर। अगला क्वेश्चन ये दिख रहा है, वर्षा जल संचय प्रणाली क्या है? जो वर्षा जल संचय प्रणाली आपको दिख रही है ये कौन सी है? इसका राइट आंसर होगा सी नंबर, पुनर्भरण पिट के माध्यम से पुनर्भरण। राइट आंसर सी नंबर होगा। अगला क्वेश्चन क्या है, यक्स के रूप में क्या चिन्हित है? Filtration pit, water table, recharge well, underground aquifer. इसका राइट आंसर होगा सी नंबर, रिचार्ज वेल। अगला क्वेश्चन है, घरेलू प्रयोजन में छत के शीर्ष वर्षा जल संचयन के लिए पीवीसी पाइप का आकार क्या है? इसका जो राइट आंसर होगा बी नंबर होगा, 90 से 120 एम एम मोटाई की पाइप यूज किया जाता है। अगला क्वेश्चन है, वर्षा जल संचयन प्रणाली के लिए छत क्षेत्र 100 से 150 वर्ग मीटर के छोटे भवन के लिए रिचार्ज पिट की गहराई क्या होती है? इसका जो राइट आंसर होगा 1 से 2 मीटर होनी चाहिए। अगला क्वेश्चन है, वर्षा जल संचयन में बैल कुआं रिचार्ज के लिए बोर का आकार। इसका राइट आंसर होगा बी नंबर, 0.2 से 0.3 मीटर। अगला क्वेश्चन है, 100 एम एम की औसत वर्षा के साथ छत क्षेत्र 12 वर्ग मीटर में वर्षा जल संचयन के लिए पाइप का व्यास क्या है? इसका जो राइट आंसर होगा बी नंबर होगा, 65 एम एम। किस पाइप फिटिंग का उपयोग दो पाइप को अलग-अलग व्यास के साथ और सीधी रेखा में जोड़ने के लिए किया जाता है? इसका जो राइट आंसर होगा सी नंबर होगा, रेड्यूसर कपलिंग या रेड्यूसर कपलिंग भी बोल सकते हैं, उसको बोलते हैं रेड्यूसर। अगला क्वेश्चन ये है, विलायक वेल्डेड पीवीसी पाइप का परीक्षण कब किया जाता है? इसका राइट आंसर नंबर ए होगा, 24 घंटे के बाद। दोस्तों एक सौ बावन क्वेश्चन हो गई है, एक सौ तिरपन नंबर से आगे के वीडियो में बनाया जाएगा। वीडियो हमारे आपके प्लेलिस्ट पर मिल जाएंगे और हमारे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। दोस्तों देखने में मज़ा आ गया हो तो कोई बात ही नहीं, लाइक कर देना, शेयर कर देना।